Hello students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है बच्चों, उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number ten for class six English subject की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए नाइन्थ अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों, उसमें आप कुछ नया सीखोगे खेल खेल में। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन वो मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है, match to make pairs of words which go together. ठीक है, आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिनको आपको मैच करना है। सबसे पहले दिया गया है शिप, तो शिप को आप किससे मैच करोगे? शिप को आप करोगे एंकर। तो यहाँ पे मैं नंबर वन लिख रही हूँ। ठीक है, एंकर जो है इसको हम यहाँ पे लिख देंगे। देखिए आप यहाँ पे इस तरह से लिख दीजिएगा, नंबर वन है ये एंकर। एंकर जो है एक मेटल डिवाइस होता है जिसको शिप के साथ अटैच करते हैं। नेक्स्ट देखिए बैट, बैट को किसके साथ मैच करोगे बेटा? बैट को बॉल के साथ मैच करेंगे, है ना। कैरेट, कैरेट को किसके साथ मैच करेंगे? देखिए अभी हम इसको क्लियर हमें करना पड़ेगा क्योंकि जो कैरेट है वो कौन खाता है? रैबिट। तो हम इसको इसके साथ मैच करेंगे, यानी ये हो जाएगा नंबर थर्ड। क्लियर है। उसके बाद देखिए लाइब्रेरी, लाइब्रेरी को किसके साथ मैच करोगे? लाइब्रेरी को बुक्स के साथ मैच करोगे। ये रही बुक्स। ठीक है, लाइब्रेरी में क्या होती हैं? बुक्स होती हैं, तो यहाँ पे मैच कर दोगे। नेक्स्ट देखिए टेबल, टेबल को किससे मैच करोगे? टेबल को चेयर के साथ मैच करोगे। उसके बाद है स्टूडेंट, स्टूडेंट को टीचर के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट देखिए बच्चों की, की को किससे मैच करेंगे? की को हम लॉक से मैच करेंगे। तो ठीक है, यहाँ पे की को लॉक से करेंगे, ये नंबर सेवन का आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए नंबर एट है लायन, लायन को किससे मैच करेंगे? फॉरेस्ट से। लायन को करेंगे फॉरेस्ट से मैच। क्लियर है। तो इस तरह से आपको इनके सामने आप अपनी कॉपी में कैसे करेंगे, ये वर्ड्स लिख दीजिए, जैसे शिप, शिप को एंकर के साथ, बैट को बॉल के साथ, कैरेट को नीचे जो है रैबिट के साथ मैच कर देंगे। एक बार फिर से बता देती हूँ बेटा, कैरेट को रैबिट के साथ, लाइब्रेरी को नीचे बुक्स के साथ, टेबल को चेयर के साथ, स्टूडेंट को टीचर के साथ, की को बेटा ऊपर जो है लॉक के साथ। ठीक है, ये देखिए की को लॉक के साथ कर देंगे। उसके बाद लाइन को कर देंगे फॉरेस्ट के साथ, लाइन फॉरेस्ट में रहता है। अब देखिए ये सब हमें जो बताया गया है ये क्या है? The name of people, places, animals and things are called naming words और नाउन्स। तो जो भी नेम होते हैं, चाहे वो पीपल के नेम हो, प्लेसेस के नेम हो, एनिमल नेम, थिंग नेम, इन सबको क्या बोला जाता है? इन सबको नेमिंग वर्ड्स और नाउन कहा जाता है। ठीक है, यानी हिंदी में क्या बोलते हैं? संज्ञा। वे संज्ञा शब्द जो कि, कि हमें जो किसी भी वस्तु, स्थान, चीज़ें आदि का बोध कराते हैं, उन्हें आप हिंदी में संज्ञा कहते हो। बस उसी को हम इंग्लिश में नाउन कहते हैं। So the name of people, place, animal and things are called naming word और नाउन।
अब देखिए बी टास्क क्या दिया गया है, choose any two noun और naming word from the question above and complete the table below. आपको टू नाउन्स जो है नेमिंग वर्ड क्वेश्चन से वो लेके और यहाँ पे देखिए आपको टू टू नाउन लिखनी है, टू पीपल, एनिमल, प्लेस और थिंग। क्लियर? तो इस तरह से आपको यहाँ पे नेम लिखने हैं। तो आइए बेटा करते हैं इसका आंसर। सो बेटा यहाँ से आप लिख देंगे, देखिए पीपल में आप क्या लिखेंगे, ऊपर से जो भी हमने किया ना नेमिंग वर्ड यहीं से आपको लिखने हैं, ठीक है। तो पीपल में आप लिख देंगे, दो दो बोला हुआ है तो हमने लिख दिया स्टूडेंट, टीचर। इसी तरह अगर हम एनिमल की बात करें तो एनिमल में क्या लिखेंगे, एनिमल रैबिट हो जाएगा, लायन हो जाएगा। इसके अलावा प्लेस देखिए, प्लेस क्या है, जो बैठने की जगह है या कोई भी जगह है, लाल किला, ताजमहल, ठीक है, लाइब्रेरी, ये सब क्या है, ये सब प्लेस हैं। तो ये क्या है, लाइब्रेरी, फॉरेस्ट, ये प्लेस हो जाएंगे। और थिंग नेम क्या हो जाएगा, बुक, बैट, बॉल, ये सब क्या है, लॉक है, की है, ये सब थिंग नेम हो जाएंगे। So the name of people, animal, place, thing, these all are known as noun. इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम नाउन कहेंगे। सो ये थी आपकी आज की बहुत ही आसान सी worksheet. आई होप सभी बच्चों को क्लियर है। कोई भी डाउट है आप सभी बच्चे पूछ सकते हो। अगर आप बच्चों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, इससे हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता है। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.